और अब ट्विटर को लेकर ट्विटर के सेक्शन पर बेवाद गहराता जा रहा है हमारे सहयोगी मोहित राजदूबे हमारे साथ जोचुके हैं सीधे उनका रुक करते हैं मोहित मामला गंभीर है और सवाल तो ये उटता है लगतार लोग इस बात की मांग कर रहे हैं बिल्कुल आखे सेई सवाल है कि हंदुस्तान में बैपार करना हील मेंूका है तुटर इंडिया का एक कहना है कि डिस्टर मिलेनियम कॉपिरेट एक्ट का उलंगधन पाया गया है तेकिन उलंगधन अगर पाया गया ता आपको पहले नोटिस दिया देना चाहिए था वह अपने नोटिस दिया नहीं लिहाजा शशी थरूर भी एक्षन मोड पर दिखाई दे रहा है जो आईटी मामलों के संसदी कमिटी के चैर्मेन अनुसीधर तोर पर कहा कि हम ट्यूटर से पूछेंगे कि आपने किस आधार पर किस मिला पर जो है आप अपने देश्ट कानून और नियमू की पैरवी करता है फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात सीथ करता है कॉपिर एक्ट का उसने हवाला दिया लेकिन NCPCI राष्टे बाल अधिकार सनलक्षण आयोग ने जो DCP दिल्ली पुलिस जो साइबर सेल के हैं उनको तलब किया है मैं मैं में कहा गया था कि ऐसे कंटेंट है जो बच्चों के लिए ठीक नहीं है ट्विटर पर वो बच्चों की पाउ किया और यह भी कहा है कि सिर्फ तलब ही नहीं किया है बलकि यह कहा है कि अब तक आपने इस पर कया जाच की है उस रिपोर्ट को लेकर भी आई और हम और हमसे साजा कीजिए ट्यूटर इंडिया लगतार जो NCPCI सवाल उठाता रहा है कि असलील समागरी परोस्ता रहा है दिल्ली पुलिस को जाच करना था साइबर सेल को जाच करना था अब तक जाच में कितनी प्रकति हुए क्या रिपोर्ट बनाई गए इसको लेकर 29 जून को जो है तलब किया है जिसको लेकर NCPCR ने अब DCP साइबर सेल को तलब किया है